तो दोस्तों स्क्रीन पर आप देख ही रहे हैं कि himachal pradesh में जो Van mitr bharti के लिए जिन भी कैंडिडेटों ने अपना नाम दिया था तो उनको कुछ इस तरह से मैसेज आना स्टार्ट हो चुका है। तो यानी Van mitr bharti पे एक्टिविटी हो रही है। तो Van mitr जिसकी जो, अ, सैलरी है टेन थाउजेंड फिक्स सैलरी है, उसके उनके लिए सभी के लिए मैसेज आ रखा है। तो आपको भी कुछ इस तरह से ही मैसेज आएगा। तो आपको जो है जितने भी, अ, जो टाइम बताया गया है कैंडिडेट को रिपोर्ट करना है और उस टाइम पे जो है आपको आगे की डिटेल बताई जाएगी। तो आप देख सकते हैं ये जो चीज़ें निकल के आई, मैंने आप सभी को बता दिया था कि ये जो, अ, आपको आप देख सकते हैं सीएमओ के पेज पे भी जो प्रशासनिक सचिवालय में जो बैठक हुई थी, सचिवालय में जो बैठक हुई तो मंत्रियों की, तो, अ, कुछ सचिवालय अध्यक्ष और जितने भी जितने भी आपके जो लॉ फर्म है उनकी, अ, जो मीटिंग हुई, तो उसको देखते हुए आप देख सकते हैं पुलिस कांस्टेबल की भर्ती के लिए भी प्रक्रिया तेजी के, अ, प्रक्रिया में तेजी ला सकते हैं। तो इसका नोटिफिकेशन आ सकता है और आप देख सकते हैं कि आपका ग्राउंड जो है पहले हो सकता है, इसका अनुमान लगाया जा रहा है। तो उसके अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो Van mitr के लिए जो ग्राउंड टेस्ट है वो फरवरी में होने वाला है। तो लोगों को जो है फरवरी, अ, आने वाला है, तो उसके अकॉर्डिंग जो है डेट्स जो है मैसेज की जा रही हैं। और नया जो रूल निकल के आ रहा है उस पे, इसके लिए खातिर जो है मुझे एक आप सभी से ओपिनियन चाहिए, क्योंकि आप बेरोजगार, एक तो आप बेरोजगार युवा हो और जितने भी लोग रोजगार का, रोजगार की तलाश कर रहे हैं, तो अभी ऐसी नई चीजें निकल के आ रही हैं नौकरियों के लिए, तो आपका क्या मानना है ये मैं जानना चाहता हूँ। आपका क्या ओपिनियन है जितने भी himachal pradesh में यानी बेरोजगार हैं या फिर किसी ना किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। हाँ, और आप देख सकते हैं कि हिमाचल के युवाओं को विदेश में नौकरी दिलाने के लिए सरकार सीएम सुक्खू अधिकारों को, अ, दिए, अ, अधिकारियों को दिए निर्देश। तो अधिकारियों को ये निर्देश दिए कि देखिए himachal pradesh में एक फर्म है जो कि विदेश में कार्यरत है और वो जो है, अ, कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर जो है, अ, यहाँ से जितने भी, अ, लोग होते हैं उनको जो है उनके साथ जो है काम करते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि कोई भी कंपनी है, कोई भी लॉ, अ, कोई भी कंपनी है जो इस डिपार्टमेंट के साथ काम करती है, जो रिक्रूटमेंट करवाती है। हिमाचल सरकार से कुछ लोगों को पहले भी फ़ोन आए होंगे जो कि रिक्रूटमेंट के खातिर हैं। तो जैसे ही पिछली बार सरकार थी उसके, उसके दौरान जो है बहुत सारे लोगों को जो है कॉल आए रोजगार के लिए कि इस कंपनी में आपका जो है, अ, ये, ये स्टार्टअप है, इस पे जो है आपका जो नाम है, अ, रजिस्टर हो, अ, जो बेरोजगारी पोर्टल है himachal pradesh में उसमें अगर रजिस्टर है तो आपको जो है प्राइवेट जॉब जो दिलाने की जो सहायता जो है पिछली सरकार ने की थी, तो उसी तरह से इस सरकार में भी जो है वि-, अ, विदेश में नौकरी दिलाने का जो है बात कही गई है। तो आपका क्या ओपिनियन है, क्या ये सरकार के जुमले हैं, क्या ये सच में एक इनिशिएटिव ले रहे हैं सरकार या फिर आगे हम बात करते हैं तो himachal pradesh में ग्राउंड की बात की जा रही थी, तो अभी हम देख सकते हैं स्क्रीन पर आपकी जो इसके साथ एक और चीज़ कही गई थी कि पुलिस, police constable यानी दो सौ, बारह सौ छब्बीस जो पोस्टें हैं, हालांकि इनका ग्राउंड जो है जल्द ही आने वाला है। अपनी तैयारी लगातार रखें, अपनी स्टडी भी लगातार रखें और अपना ग्राउंड भी लगातार जो है प्रैक्टिस करते रहें, क्योंकि इस बार जो है ग्राउंड थोड़ा सा टफेस्ट है, तो इसके अकॉर्डिंग बहुत सारे लोग जो हैं बाहर होने वाले हैं। तो अपनी गलती को सुधारें, तो अपने ये जो अब लास्ट भर्ती को मान के ही चलिए जिनकी एज हुई जा रही है। एज के बारे में मैंने, एज क्राइटेरिया के बारे में मैंने बता दिया था कि एज आपको कब से काउंट करनी है, वो आपको करनी है 1 जनवरी 2024 से पीछे आपको काउंट करनी है। अगर आप जो है अभी तक 25 साल के नहीं हुए हैं या फिर 25 साल में हैं तो आप इस पुलिस भर्ती के लिए एलिजिबल हैं और Van mitr ki bharti भी है लगातार शुरू हो रही है। तो इस वीडियो को जरूर से अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अपना ओपिनियन भी दीजिए। तो मिलते हैं अगले अपडेट में। धन्यवाद दोस्तों।